Hey guys, my name is Naman, welcome back to our channel. तो आज के इस वीडियो में हमारे पास आ चुका है boat की तरफ से रिसेंटली लॉन्च हुआ उनका ANC headphone Nirvanaa 751। और ये हेडफोन boat का पहला हेडफोन है जो नॉइस कैंसिलेशन के साथ में आ रहा है बजट में। इसके अगर मैं प्राइस की बात करूँ ना तो काफी ज्यादा कंफ्यूजन है, क्योंकि ये व्हाइट वाला जो है ना फ्लिपकार्ट पे लिस्ट है सेवन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइंटी रुपीज में, वहीं पे ब्लैक वाला सेम है वो लिस्टेड है three thousand nine hundred ninety nine rupees में। तो पता नहीं, हो सकता है कि अपडेट नहीं किया है, बट हाँ मैं तो सजेस्ट करूंगा कि भाई चार हजार रुपए ही जो है इस पे आप स्पेंड करना, इससे ज्यादा स्पेंड करने लायक हेडफोन नहीं है, क्योंकि मैं इनको पिछले दो तीन दिन से जो है ऑलरेडी यूज कर रहा हूं। तो अब बॉक्स को फटाफट से ओपन कर लेते हैं। तो भाई जैसे ही बॉक्स को ओपन करोगे ना तो यहाँ पे आपको हेडफोन्स जो है मिल जाएंगे व्हाइट कलर के, काफी प्रीमियम लग रहे हैं, लेकिन अभी इसको जो है साइड में रखता हूं। इसके अंदर एसेसरीज वगैरह क्या क्या मिलता है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो है ना आपको भाई बहुत सारी बुकलेट वगैरह मिल जाएगी। सबसे पहले तो ये है कि आपको एक साल की वारंटी कार्ड मिल जाती है, तो बाय चांस हेडफोन को कुछ हो जाता है तो आप जो है उसको यूज कर सकते हो। उसके अलावा सेलिब्रिटीज से भरा हुआ ये एक पूरा बुकलेट मिल जाता है, और वहीं पे यहाँ पे आपको कुछ मैनुअल कार्ड वगैरह मिल जाते हैं, कैसे क्या हेडफोन को यूज करना है, ऑफ करना है, टर्न ऑन करना है, वो सारी चीजें आपका भाई आगे बता देगा, तो टेंशन की बात नहीं है। उसके अलावा एसेसरीज की बात करें तो भाई यहाँ पे जो है ना आपको थ्री पॉइंट फाइव एम एम वाला केबल भी मिल जाता है। केबल की लेंथ भी काफी सही है, तो अगर आपके जो है हेडफोन की बैटरी चली जाती है तो आप इसको केबल से भी यूज कर सकते हो। उसके अलावा यहाँ पे आपको USB type C to USB type A वाला जो है चार्जिंग केबल भी मिल जाता है इसको चार्ज करने के लिए। तो गाइस वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने बोल दिया था कि इन हेडफोन को यूज करते हुए मुझे तीन चार दिन हो चुके हैं। अपना ऑनेस्ट ओपिनियन मैं जो है आपको देने वाला हूं। सबसे पहले बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे जितना भी ऊपर ऊपर का पार्ट आप देख रहे हो ना वो पूरा प्लास्टिक का जो है बना हुआ है। और एक चीज मैं बोलना चाहूंगा कि भाई प्लास्टिक की क्वालिटी boat ने इस बार काफी अच्छी यूज करी है। पहले भी उनके मैं हेडफोन यूज कर चुका हूं, लेकिन इस बार जो है ना बिल्ड क्वालिटी काफी सही है, काफी रगडली जो है आप इसको यूज कर सकते हो। एक चीज मैंने सबसे पहले नोटिस की कि भाई इसका जो हिंज है, यानी कि जो इसका हेडरेस्ट वाले जो चीज होता है जिसको एक्सपांड करते हैं, वो अंदर वाला पार्ट जो है ना पूरा मेटल का बना हुआ है। ये एक चीज काफी अच्छी लग जाती है। काफी सारे हेडफोन्स में प्लास्टिक जो है मटेरियल यूज किया जाता है, लेकिन यहाँ पे मेटल का जो है यूज किया गया है, जो इसको और भी अच्छी जो है क्वालिटी दे देता है। अब अगर मैं बात करूं भाई ऊपर की तरफ जो है आपको boat की ब्रांडिंग मिल जाती है, वहीं पे यहाँ पे हेडरेस्ट के लिए रबर मिल जाता है, आपके ईयर को अच्छे से जो है ढक लेगा, आपका ईयर कप के अंदर जो है चला जाता है। तो इस टाइप के जो है हेडफोन ही मुझे पर्सनली पसंद आते हैं, क्योंकि साउंड क्वालिटी काफी अच्छी हो जाती है और जो आपको जो है ना एक तरीके से कंफर्ट है वो लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा मिल जाता है। तो भाई यहाँ पे जो है ना कंफर्ट की बात बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है किसी भी हेडफोन में, क्योंकि रनिंग हम करते हैं, जिमिंग करते हैं, उस टाइम पे जो है ना हिलना डुलना नहीं चाहिए, तो बहुत ज़्यादा इरिटेशन होती है। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को एक टेस्ट करके बताने वाला हूँ। तो तो गाइज यहाँ पे रनिंग, जिमिंग कुछ भी करो आप, यहाँ पे जो है ना इसका कंफर्ट काफी सही है। जैसे कि मैंने बताया ये ओवर द ईयर हेडफोन है, यानी कि आपके कान को अच्छे से ये ढक लेंगे, तो भाई ये बिल्कुल भी नहीं हिलने वाले, इसका कंफर्ट काफी जबरदस्त है। वहीं हेडफोन जो है 90 डिग्री टिल्ट हो जाते हैं, तो आप इसको अगर ऐसे गले वाले में भी डाल के रख रहे हो तो इस तरीके से जो है आप घूम सकते हो। वैसे काफी कूल लगते हैं, क्योंकि यहाँ पे boat वोट की जो है ना आपको लोगो भी बना मिल जाता है। अब यहाँ पे अगर बटन वगैरह की बात करें तो भाई राइट साइड में जो है ना आपको काफी सारे बटन मिल जाते हैं। पावर ऑन ऑफ के लिए एक डेडिकेटेड बटन दिया गया है, एलईडी लाइट मिल जाती है, नेक्स्ट और प्रीवियस करने के लिए यहाँ पे बटन दिया गया है। उसी के साथ में यहाँ पे 3.5 mm का जो है जैक मिल जाता है और उसी के साथ में यहाँ पे आपको जो है माइक भी मिल जाता है डेडिकेटेड। वहीं मैं बात करूं भाई यहाँ छोटे छोटे होल्स की, तो ये जो है माइक आपको मिलता है। वहीं लेफ्ट साइड में भी जो है आपको लोगों के नीचे माइक का सपोर्ट मिलता है और उसी के साथ में यूएसबी टाइप सी का जो है पोर्ट मिल जाता है। वहीं यहाँ पे आपको डेडिकेटेड एएनसी का भी बटन मिल जाता है जिसके थ्रू आप एएनसी को इनेबल और डिसेबल कर सकते हो। वहीं स्पीकर्स के आप ऊपर साइड देखोगे ना तो यहाँ पे आपको दोनों तरफ जो है वेंट मिल जाते हैं। तो भाई अगर ये स्पीकर्स काफी प्रेशर वगैरह भी क्रिएट कर रहे हैं तो यहाँ से रिलीज हो सकता है, एयर रिलीज के लिए भी जो है काफी काम आता है, एएनसी के लिए भी काफी काम आता है। एएनसी की क्वालिटी कैसी है वो तो मैं आपको आगे बताऊंगा। तो यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी मुझे अच्छी लगी है, बट एक शिकायत मुझे इसमें रहेगी कि भाई जो ऊपर वाला जो हेडरेस्ट है ना वो अच्छी क्वालिटी का नहीं है। सेम अगर जो एयर कप दिए है वो क्वालिटी इसमें लगा देते तो बेटर होता। अब नॉइस कैंसिलेशन की बात करते हैं तो यस, इसमें नॉइस कैंसिलेशन है। नॉइस कैंसिलेशन का यूज क्या होता है? यूज यही होता है आसपास का साउंड कैंसिल कर दे। तो यहाँ पे नॉइस कैंसिलेशन को हम एक बार एक्टिवेट करते हैं तो यहाँ पे उसने बोला नॉइस कैंसिलेशन एक्टिवेट, और यहाँ पे आसपास का साउंड यानी कि एक बच्चा साइड में रो रहा है उसकी आवाज़ नहीं आ रही है, चिड़िया विड़िया की आवाज़ आ रही थी वो आना बंद हो गई है। तो मैं बोलूँगा कि 33 डीबी तक का इसमें जो आपको नॉइस कैंसिलेशन मिल रहा है वो ठीक ठाक सा है। ज़्यादा उम्मीद मत लगाना कि पास में खड़े होकर कोई चिल्ला रहा है या फिर एकदम से तेज़ आवाज़ आ जाती है ना, उसको ये कैंसिल नहीं करेगा। ट्रांसपेरेंसी मोड ऑन हो चुका है, इसमें एक्सटर्नल जो माइक है ना वो इन्हांस कर रहा है साउंड को। इतना ज्यादा अच्छा नहीं बोलूंगा, नॉइस कैंसिलेशन जरूर बेटर है, ट्रांसपेरेंसी मोड इतना बेटर नहीं है। तो गाइस अब इसके साउंड क्वालिटी की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो है ना 40 mm के ड्राइवर्स मिल जाते हैं इसमें, और कोडेक की बात करें तो वही बेसिक डबल एसी जो है इसमें आपको कोडेक मिलता है। एक चीज़ मैं बोलना चाहूँगा कि भाई साउंड क्वालिटी उन लोगों के लिए सबसे बेस्ट है जिनको बेस सुनना बहुत ज़्यादा पसंद है। इसमें आपको बिल्कुल भर भर के नेक्स्ट लेवल का बेस जो है boat ने डाल दिया, जो boat की खासियत है। एक स्पेसिफिक इंडियन ऑडियंस को टारगेट करता है जिनको बेस सुनना काफ़ी पसंद है। तो भाई सच में भर भर के इसमें आपको बेस मिल जाते हैं। लाइक आप हेडफोन को पहने हो, बेस वाले साउंड सुन रहे हो ना, तो बिल्कुल ईयर वगैरह तक हिला देगा अगर आप हंड्रेड परसेंट में जो है वॉल्यूम करके म्यूजिक सुन रहे हो इसमें। तो वहीं अगर मैं ट्रिबल की बात करूँ तो वो मुझे जो है बैलेंस सा लगा है, लेकिन बेस की क्वालिटी मुझे काफ़ी ज़्यादा हाई लगी है। लाइक मिड्स इसके जो है ठीक है, लेकिन हाइज जो है इसके काफी जबरदस्त है। तो अगर आप लाउड साउंड सुनना पसंद करते हो, हिप हॉप या फिर कह लो कि ट्रैप टाइप के सॉन्ग सुनना पसंद करते हो, तब तो इसमें आपको काफी मजा आने वाला है। वहीं दूसरी चीज जो मैं नोटिस करता हूँ स्पेशली एएनसी हेडफोन्स के साथ में या फिर ईयरफोन्स के साथ में कि एएनसी ऑन होने के बाद साउंड क्वालिटी कैसी है। तो भाई एएनसी ऑन होने के बाद भी साउंड क्वालिटी इसकी काफी अच्छी है, मेंटेन करके रखा है। boat जो है एक तरीके से 601 जो उनका एएनसी आया था उसमें अच्छे से मेंटेन नहीं किया था, लेकिन इसमें जो है ना हेडफोन में काफी अच्छा साउंड क्वालिटी आपको मिल जाता है। इवन एएनसी के बाद और भी अच्छी क्वालिटी जो है मुझे मिली है, क्योंकि आसपास का साउंड काफी कम हो रहा है।
तो गाइस आप कर लेते हैं इसकी कॉलिंग टेस्ट। तो यहाँ पे जो है ना आपको डेडिकेटेड माइक्स मिल जाते हैं। माइक वगैरह तो काफी बड़े बड़े से हैं, लेकिन अभी आप जो साउंड सुन रहे हो ये डायरेक्टली इन हेडफोन्स के माइक के थ्रू सुन रहे हो। हेडफोन्स के थ्रू जो है ना आप बात कर सकते हो, अगर रनिंग कर रहे हो, जिमिंग कर रहे हो, तो उस टाइम पे जो है थोड़ा बहुत कॉल आए तो रिसीव कर सकते हो। ऐसा बिल्कुल डेडिकेटेड कॉलिंग के लिए जो है मैं नहीं रिकमेंड करूंगा, इतना भी कोई खास माइक नहीं है।
बट आप लोग जो है अच्छे जज हो, कमेंट सेक्शन में आके बताना कि आपको कॉल क्वालिटी कैसी लग रही है।
अब भाई बैटरी लाइफ की बात कर लेते हैं, जो हेडफोन में सबसे अच्छा होना चाहिए। तो यहाँ पे boat ने क्लेम किया है 65 आवर्स तक की बैटरी लाइफ, जो बहुत ही बड़ा नंबर है। लेकिन boat की बैटरी लाइफ से मैं सच में काफी इंप्रेस हूँ। बाकी ईयरफोन्स की भी जो है ना काफी कमाल की बैटरी लाइफ मिलती है, लेकिन इसमें मैं बोलूंगा कि भाई मैंने अभी तक जो है यानी कि दो ढाई दिन हो चुके हैं इसको मैंने अभी तक जो है चार्ज नहीं किया है, जो काफी बड़ी बात है। और इन्हीं हेडफोन को जो है मैं यूज कर रहा हूँ एडिटिंग के लिए, म्यूजिक के लिए भी। तो भाई मैं बोलूंगा कि बैटरी लाइफ तो जरूर इसमें आपको तगड़ी मिल जाती है। उसी के साथ में फास्ट चार्जिंग टेक्नोलॉजी भी है, एसएफ टेक्नोलॉजी जो boat बोलता है वो भी आपको मिल रही है। तो आप जो है इसको फुल चार्ज कर सकते हो करीब करीब लाइक 20-25 मिनट में जो है आप फुल चार्ज कर पाओगे। अब मेरे फाइनल ओपिनियन की बात करें तो भाई इसका रेट जो है ना वो मुझे समझ नहीं आ रहा है। जैसे वीडियो के स्टार्टिंग में भी बोलूंगा, अगर ये 4000 5000 में आ रहा है तो भाई बहुत अच्छी डील है। ANC भी इसका मुझे ठीक ठाक सा लगा है, इसमें साउंड क्वालिटी काफी बेहतरीन लगी है, बैटरी लाइफ काफी अच्छी है, बिल्ड भी काफी सही है, दिखने में तो भाई ये बहुत ही औसम है। तो भाई आप चार पांच हजार रुपए जो है आप इस पर खर्च कर सकते हो, लेकिन अगर सात आठ हजार रुपए तो मैं जो है रिकमेंड नहीं करूंगा। वैसे मैं बाइंग लिंक दोनों की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जो हाई प्राइस है लो प्राइस है दोनों की आप जाके चेकआउट कर लो। तो गाइज ये था full detail review boat Nirvanaa 751 का। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल पर नए हो फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि ऐसे इंफॉर्मेटिव और डिटेल वीडियो में लेकर आता रहता हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and peace.